जय हिंद दोस्त, नमस्कार। आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ MMV का पार्ट सिक्स, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। मैंने आपका पाँच वीडियो कवर करवा दिया है, ठीक है, पाँच वीडियो आपका कवर हो चुका है। तो आपने वो नहीं देखा है तो जाकर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में देख लीजिए, ठीक है। तो ये हमारा छठवां वीडियो है, ठीक है, जिसमें हम दो सौ इक्यावन से लेकर तीन सौ तक क्वेश्चन करवाएंगे, यानी कि फिफ्टी क्वेश्चन आपको करवाया जाएगा। ओके, तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बताइए कि ड्राइविंग लाइसेंस के लिए निम्नलिखित में से कौन सा फॉर्म आवश्यक है? तो इसका आंसर हो जाएगा form L L D. Okay, driving licence के लिए फॉर्म एल एल डी आवश्यक है। चलिए आगे देखते हैं। अब बताइए कि पंजीकरण प्रमाण पत्र के लिए कौन सा फॉर्म आवश्यक है? तो पंजीकरण प्रमाण पत्र के लिए फॉर्म छब्बीस, ओके, फॉर्म छब्बीस आवश्यक है। इसमें फॉर्म छब्बीस ही होगा, ओके, उनतीस वाला गलत है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि मोटर वाहन एक्ट में फॉर्म तीस कहाँ उपयोग या कहाँ प्रयोग होता है? तो मोह मोटर वाहन एक्ट में फॉर्म तीस का उपयोग मोटर व्हीकल के मालिक के ट्रांसफ़र की रिपोर्ट होती है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि मो-, मोटर व्हीकल एक्ट में मेडिकल सर्टिफिकेट की घोषणा के लिए कौन सा फॉर्म आवश्यक है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, यानी कि फॉर्म ए वन की आवश्यकता होती है मेडिकल सर्टिफिकेट के लिए, लेकिन फॉर्म ए की आवश्यकता होती है कब? फिजिकल सर्टिफिकेट के लिए। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इंजन के शोर के लिए अंशदायी कारण क्या होगा? तो इंजन के शोर के लिए अंशदायी कारण आपका बी है, यानी कि इंजन की खराब गुणवत्ता। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि कम ऑयल प्रेशर का संभावित कारण क्या होगा? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि crank shaft, sorry cam shaft, crank shaft bearing का घिसा होना। ओके, इसलिए कम ऑयल प्रेशर का संभावित कारण यही होगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। यदि संप में ऑयल की जाली का चोक होने का नतीजा क्या है? जब संप में ऑयल की जाली चोक हो जाए तब क्या होगा? लो ऑयल प्रेशर होगा। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इम्प्रोपर इंजेक्शन टाइमिंग का नतीजा क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इंजन का स्टार्ट न होना, यानी कि इम्प्रोपर इंजेक्शन टाइमिंग का नतीजा होगा कि इंजन का स्टार्ट न होना। चलिए आगे देखते हैं। तो बताइए कि जीर्ण शीर्ण यानी कि खराब बैटरी टर्निमा, टर्मिनल वाले इंजन स्टार्ट करने का क्या परिणाम होता है? जब यानी कि बैटरी ही खराब हो जाएगा तो क्या होगा कि इंजन स्टार्ट नहीं होगा, ठीक, ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं।
तो बताइए कि फैन बेल्ट ढीली होने से इंजन की परफॉर्मेंस पर क्या असर पड़ेगा। जब फैन बेल्ट ढीली हो जाएगी तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि इंजन अधिक गर्म हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि फैन बेल्ट ढीली हो जाएगी तो जो फैन होगा वो धीरे चलेगा, तो क्या है कि इंजन अधिक गर्म हो जाएगी, ठीक है, ठंडा नहीं हो पाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अब बताइए कि फ्यूल सिस्टम में एयर लॉक होने पर इंजन प्रदर्शन पर क्या असर पड़ेगा, ठीक है। फ्यूल सिस्टम में एयर लॉक होने पर इंजन पर क्या असर पड़ेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी कि इंजन अनिश्चित रूप से चलेगा, ठीक है, इंजन अनिश्चित रूप से चलेगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। ये बताइए कि इंजन के डावाडोल चलने का क्या कारण होगा हो है। तो इंजन के डावाडोल चलने का कारण ऑप्शन नंबर बी में है कि इंजन में पानी का होना, ठीक है। जब इंजन में पानी का हो जाएगा तो इंजन के डावाडोल चलने का कारण होगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि अधिक ऑयल प्रेशर का क्या कारण है, यानी कि what case high oil pressure, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी कि रिलीफ वाल्व का खराब। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि सिस्टम हैंड पर अधिक कार्बन जमाने का क्या कारण है, यानी कि what is the result of more carbon deposit on the piston head, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कि इंजन का शोर, ठीक है। जब सिस्टम हेड पर अधिक कार्बन जम जाएगा तो इंजन ज़्यादा शोर करने लगेगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि यदि कम विस्कोसिटी ग्रेड का ऑयल प्रयोग करें तब इंजन के प्रदर्शन यानी कि परफॉर्मेंस पर क्या असर होता है, ठीक है। तो क्या असर पड़ेगा कि ऑप्शन नंबर सी में हो जाएगा, यानी कि अधिक ऑयल की खपत, ठीक है। कम अगर वेलोसिटी का आप ग्रेड का तेल डालेंगे तो अधिक ऑयल आपका यूज होगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि कमज़ोर कंप्रेसर प्रेशर का क्या परिणाम होता है, कमज़ोर कंप्रेसर प्रेशर का क्या परिणाम होता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, यानी कि कम पावर की उत्पादन। ओके, कमज़ोर कंप्रेसर प्रेशर का परिणाम होता है कि कम पावर की उत्पादन। चलिए आगे देखते हैं। इसमें बताइए कि कम पावर उत्पादन का क्या कारण है, यानी कि what is the case of low power generation, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सही टेपेट क्लियरेंस न होना, यानी कि इम्पेरर टेपेट क्लियरेंस। ओके, चलिए आगे देखते हैं। ये बताइए कि अधिक इंजन की खपत का क्या कारण है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि एयर क्लीन गंदा होना, ठीक है। जब एयर क्लीन आपका गंदा होगा तो आपका ज़्यादा इंजन खप, वो ज़्यादा इंजन की खपत हो जाएगी। ओके, चलिए आगे देखते हैं। तो बताइए कि फ्यूल टैंक के वेल्ट यानी कि होल की बंद होने का क्या असर पड़ेगा, यानी कि what will be the effect of closed fuel tank vent hole, ठीक है। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि इंजन स्टार्ट न होना, ठीक है। अगर फ्यूल टैंक के वोल्ट होल बंद हो जाएगा तो इंजन स्टार्ट नहीं होगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं।
इसमें बताइए कि मल्टी पॉइंट फ्यूल इंजेक्शन में एक्स निशान वाले पार्ट का क्या नाम है, ठीक है। मल्टी पॉइंट फ्यूल इंजेक्शन में एक्स निशान वाले पार्ट का क्या नाम है, ये आपको चित्र में एक्स दिख रहा होगा, ठीक है, ये है आपका एक्स, तो इसका क्या नाम है, इनटेक पार्ट, इनटेक वाल्व या फिर इनटेक मैनिफोल्ड या फिर इंजेक्टर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि inlet manifold. Okay, intake manifold है ये, ठीक है, जो एक्स है वो इनटेक मैनिफोल्ड है। चलिए आगे देखते हैं। इसमें बताइए कि M P F I system में एक्स निशान वाले पार्ट का क्या नाम है, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए अब एक्स दिया गया है, ठीक है, इसका क्या नाम है, आपके ऑप्शन में दिया है कि फ्यूल फिल्टर या फिर इलेक्ट्रिक फ्यूल पंप या फिर प्रेशर रेगुलेटर या फिर इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, option number B is the right answer, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल पंप। अब अगला बताइए कि फोर सिलेंडर इंजन में इंजन के लिए फायरिंग ऑर्डर क्या है, यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक है, यानी एक तीन चार दो। ओके, यह याद कर लीजिए एक तीन चार दो, यह इंपॉर्टेंट है, फोर सिलेंडर इंजन के लिए फायरिंग ऑर्डर। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि रेडिएटर कंट्रोल सिस्टम के लिए तापमान की ऑन ऑफ करने की क्या लिमिट है, ठीक है। रेडिएटर कंट्रोल सिस्टम के लिए तापमान की ऑफ, ऑफ ऑन करने की क्या लिमिट है, ठीक है। ये आपके ऑप्शन दिए गए हैं, ठीक है, चार ऑप्शन, तो इसमें आपका पहला सही हो जाएगा, ठीक है, यानी कि 98 डिग्री सेल्सियस और तिरानवे डिग्री सेल्सियस से कम होने पर ऑन या ऑफ होगा। ओके, अट्ठानवे डिग्री सेल्सियस और तिरानवे डिग्री सेल्सियस से कम होने पर ऑन ऑफ होगा। चलिए आगे देखते हैं। चित्र में दिखाए गए इग्निशन सिस्टम के पार्ट्स का क्या नाम है, ठीक है, यह आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। इस पार्ट का क्या नाम है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कंडेंसर, ठीक है, इस पार्ट्स का नाम है कंडेंसर। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इग्निशन कॉयल में एक्स निशान वाले पार्ट्स का क्या नाम है, ठीक है, ये आपका चित्र है, ठीक में, इसमें ये एक्स क्या ना है वो पूछा है कि प्राइमरी वाइंडिंग या सेकेंडरी वाइंडिंग या फिर बैकलाइट कैप या फिर सेकेंडरी कैप। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि प्राइमरी वाइंडिंग है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि किसी क्लोज्ड सर्किट में कौन से नियम के अनुसार injection induction electromotive force rate of change magnetic flux के बराबर होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फैराडेज का नियम। ओके, फैराडेज का नियम। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि सेंसर का क्या नाम है, ठीक है, सेंसर का क्या नाम है। ये आपको सेंसर दिख रहा होगा कि क्रैंक पोजीशन सेंसर है या प्रेशर सेंसर है या टेम्परेचर सेंसर है या हॉल इफेक्ट सेंसर है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक है, ये क्रैंक पोजीशन सेंसर है। ओके, चलिए आगे देखते हैं।
बताइए कि सेंसर का क्या नाम है, what is the name of sensor, इस सेंसर का क्या नाम है कि temperature sensor, pressure sensor, blind spot sensor या फिर एयर वर्टेक्स सेंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, या प्रेशर सेंसर है। ओके, या प्रेशर सेंसर है। चलिए आगे देखते हैं। ये आप बताइए कि स्पार्क प्लग गैप चेक करने के लिए प्रयोग की जोन वाली गेज का क्या नाम है, ठीक है, ये आपको गेज दिया है, इसका क्या नाम है, रेडिएटर गेज या फिर फिलर गेज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, या फिलर गेज इसका नाम है। चलिए आगे देखते हैं। आपका 280 बताइए कि सेंसर की क्या प्रकार है, ठीक है, ये आपका इसमें सेंसर दिखाया गया, ठीक है, क्या है, कैम शाफ्ट पोजीशन सेंसर है या थ्रोटल पोजीशन सेंसर है, या फिर सी ऑप्शन है कि क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर है, या डी ऑप्शन है कि मैग्नेटिक इंडक्शन सेंसर है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि मैग्नेटिक इंडक्शन सेंसर है, ठीक है, मैग्नेटिक इंडक्शन सेंसर है। चलिए आगे देखते हैं। सॉरी, इसका डी ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है, इसका ऑप्शन हो जाएगा C, okay, crankshaft position sensor है, ठीक है, ये जो आपका है ये क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर है, ठीक है, क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर है। ओके, डी वाला ऑप्शन गलती है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि सेंसर का नाम क्या है, यानी कि what is the name of sensor, इस सेंसर का क्या नाम है, ये आपको चित्र में दिख रहा होगा, ठीक है। इसका ऑप्शन है कि temperature sensor, throttle position sensor, या सी ऑप्शन है कि क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर, या डी ऑप्शन है कि प्रेशर सेंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, या प्रेशर सेंसर है। ओके, ये ऊपर वाला है जो प्रेशर सेंसर है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि सेंसर की क्या प्रकार हैं, ठीक है, यानी कि what is the type of sensor. आपको यह चित्र में दिख रहा होगा, प्रेशर सेंसर है कि टेम्परेचर सेंसर है कि थ्रोटल पोजीशन सेंसर है कि मैग्नेटिक इंडक्शन सेंसर है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि टेम्परेचर सेंसर है, ठीक है, ये जो आपका है ये टेम्परेचर सेंसर है। चलिए आगे देखते ये बताइए कि स्पार्क प्लग में एक्स निशान वाले पार्ट्स का क्या नाम है। ये आप देख रहे हैं स्पार्क प्लग, ठीक है, इसमें जो एक्स चिन्हित किया गया है उसका क्या नाम है, बॉडी या फिर इंड कैप, या सी ऑप्शन है कि इंसुलेटर, या डी ऑप्शन है कि सेंटर इलेक्ट्रोड, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यह इंसुलेटर को प्रदर्शित कर रहा है। ओके, बताइए कि आमतौर पर स्पार्क प्लग गैप कितना होता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आमतौर पर स्पार्क प्लग गैप, गैप कितना होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि two point zero three M M होता है, ठीक है, यह इंपॉर्टेंट है, इसे याद कर लीजिए। चलिए आगे देखते हैं।
डिस्ट्रीब्यूटर में एक्स निशान वाले पार्ट्स का क्या नाम है? ये आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसका क्या नाम है? आपके ऑप्शन दिया है कि रोटर, कंडेंसर या डिस्ट्रीब्यूटर कैप या डी ऑप्शन है कैम, ठीक है, तो इसका क्या नाम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, option number B is the right answer, यानी कि इसका नाम कंडेंसर है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। इसमें बताइए कि सेंट्रीफ्यूगल एडवांस मैकेनिज्म में एक्स निशान वाले पार्ट का क्या नाम है? ये आपको चित्र में एक्स दिख रहा होगा, ठीक है, इसका क्या नाम है कि सेंट्रीफ्यूगल बेल्ट या फिर डिस्ट्रीब्यूटर कैप या फिर सी ऑप्शन है कि डिस्ट्रीब्यूटर सॉफ्ट या डी ऑप्शन है कि ब्रेकर प्लेट, ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, या डिस्ट्रीब्यूटर सॉफ्ट है। ओके, जो एक्स है वो डिस्ट्रीब्यूटर सॉफ्ट है, सॉफ्ट है, ठीक है। बताइए कि वैक्यूम एडवांस मैकेनिज्म में एक्स निशान वाले पार्ट्स का क्या नाम है? ओके, ये रहा आपका चित्र, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा। इसका ऑप्शन है कि वैक्यूम यूनिट या बी ऑप्शन है कि डायफ्राम या सी ऑप्शन है कि ब्रेकर प्लेट या डी ऑप्शन है कि डिस्ट्रीब्यूटर, ठीक है, तो इसका क्या नाम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, यानी कि डायफ्राम, ठीक है, ये डायफ्राम उसका नाम है। ओके, इसमें बताइए कि बिना डिस्ट्रीब्यूटर वाले इग्निशन सिस्टम में कितने स्पार्क प्लग एक साथ इग्नाइट होते हैं? एक, दो, तीन, चार या फिर पाँच। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ठीक है, दो, यानी कि बिना डिस्ट्रीब्यूटर वाले इग्निशन सिस्टम में दो स्पार्क प्लग के साथ इग्नाइट होते हैं। ओके, चलिए आगे बताइए कि बैटरी इग्निशन सिस्टम में डिस्ट्रीब्यूटर का क्या कार्य होता है? ठीक है, तो डिस्ट्रीब्यूटर का कार्य ऑप्शन नंबर बी में है कि स्पार्क प्लग को उच्च तनाव वर्तमान प्रवाह इग्निशन कॉइल वितरण करे। ओके, यानी कि distributed high tension current flow ignition coil to spark plug. Okay, तो option B is the right answer. इसमें बात इग्निशन सिस्टम में कंडेंसर का क्या उद्देश्य है? तो इग्निशन सिस्टम में कंडेंसर का उद्देश्य ऑप्शन नंबर सी में है कि पॉइंट को आर्क से बचाना, यानी कि prevents arc at the point. Okay, option C is the right answer. बताइए कि स्पार्क प्लग एंड गैप के डिजाइनिंग द्वारा क्या प्राप्त किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि कंबंशन रिवेल में सुधार करना। Okay, improve combustion swirl. Okay, swirl. चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि बहुत से इंजनों में स्पार्क प्लग को तिरछा सीट के साथ क्यों प्रयोग करते हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर सी में सही आंसर है कि क्लियरेंस स्पेस प्रदान करता है, यानी कि प्रोवाइड क्लियरेंस स्पेस, ठीक है। और ये सब नहीं होगा कि इजी फिटिंग में सहायता होना या सही अलाइनमेंट में पैदा करना, ठीक है, यानी कि अच्छी सीलिंग पैदा करना, यानी कि प्रोडक्ट्स गुड सीलिंग, यानी कि ये सब गलत है, ठीक है। Option number C is the सही आंसर कि क्लियरेंस स्पेस प्रदान करता है। ओके, अब बताइए कि स्पार्क प्लग में हीट द्वारा लंबा रास्ता तय करने का क्या असर होगा? ठीक है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि स्पार्क प्लग गर्म रहेगा। ठीक है, स्पार्क प्लग में हीट द्वारा लंबा रास्ता तय करने का असर यह रहेगा कि स्पार्क प्लग भी गर्म रहेगा। ओके, बताइए कि डिस्ट्रीब्यूटर में ब्रेकर प्लेट का क्या उद्देश्य है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कि डिस्ट्रीब्यूटर को धूल और कार्बन से बचाना। ओके, इसीलिए डिस्ट्रीब्यूटर में ब्रेकर प्लेट का उपयोग किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। तो बताइए कि जब इंजन पर अतिरिक्त भार डाला जाता है तब कौन सा इलेक्ट्रिक नियंत्रण प्रणाली इंजन को रोकती है? फ्यूल इंजेक्शन कंट्रोल या फ्यूल पंप कंट्रोल सिस्टम या फिर आइडियल स्पीड कंट्रोल सिस्टम या इग्निशन कंट्रोल सिस्टम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आइडियल स्पीड कंट्रोल सिस्टम, ठीक है, इंजन को रोकती है। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि टेम्परेचर सेंसर यूनिट में रेजिस्टेंस की कितनी, कितने अंतर की अनुमति है? ठीक है, टेम्परेचर सेंसर यूनिट में रेजिस्टेंस की कितने अंतर की अनुमति है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, 2000 ओम से अधिक की। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सॉरी मैंने 2000, सॉरी मैंने 2000 बोल दिया था क्या? 2000 नहीं 200, ठीक है, 200 ओम से अधिक। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में थर्मो टाइमिंग स्विच का क्या नाम है? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, यानी कि इंजन कूलेंट के तापमान को सेंस करना, यानी कि इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में थर्मो टाइमिंग स्विच का नाम है कि इंजन कूलेंट के तापमान को सेंस करना। ओके, चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में इंजन के आरपीएम कौन सा यंत्र बनाता है? ठीक है, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, टेकोमीटर बनाता है। ठीक है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में इंजन के आरपीएम कौन सा नियंत्रण बताता है? तो उसका आंसर सही होगा टेकोमीटर। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। हाँ, तो बताइए कि इंजन के ईंधन कंट्रोल मॉड्यूल कहाँ फिट किया जाता है? ठीक है, इंजन के ईंधन कंट्रोल मॉड्यूल कहाँ फिट किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक कि under side of instrument plane, plane, ठीक है, यानी कि इंस्ट्रूमेंट प्लेन के इंस्ट्रूमेंट पैनल के नीचे की तरफ। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो रहेगा वही वही सही होगा। चलिए आगे देखते हैं। बताइए कि अलग अलग ड्राइविंग कंडीशन के रहते कंबशन चैम्बर में सही मात्रा में एयर फ्यूल मिक्सचर कौन सा इलेक्ट्रॉनिक्स कंट्रोल सिस्टम पहुंचाता है? ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि fuel injection control system. Okay, तो मैंने यहाँ आपको 300 क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिया है। ठीक है, तब आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। हो सकता है शब्दों में कुछ त्रुटि हो, ठीक है, तो उसके लिए क्षमा करें। ओके, क्योंकि पढ़ते समय क्या होता है कि थोड़ा त्रुटि हो जाती है। ओके, तो मैनेज कर लीजिए। ओके, चलिए, जय हिंद, जय भारत।